नमस्कार, Vindhya टाइम्स में बहुत स्वागत है आपका। Madhya Pradesh में पंचायत चुनाव परिसीमन और आरक्षण को लेकर मचा घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है। शिवराज सरकार के पंचायत चुनाव कराए जाने के अध्यादेश को वापस लेने के बाद आपको बता दें कि 2019 में तत्कालीन कमलनाथ सरकार के समय लागू किया गया कानून अस्तित्व में आ गया था। यानी कांग्रेस ने जो परिसीमन और आरक्षण की व्यवस्था की थी वह फिर से लागू हो गई थी, लेकिन शिवराज सरकार के ने एक बार फिर नया अध्यादेश कर जारी कर कांग्रेस सरकार के समय की व्यवस्था पर ग्रहण लगा दिया। जानकारी के मुताबिक Madhya Pradesh में पंचायतों का परिसीमन अब नए सिरे से किया जाएगा। इसके साथ ही जनपद और जिला पंचायत के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन और वार्ड का विभाजन भी नए सिरे से होगा। प्रदेश सरकार ने एक बार फिर Madhya Pradesh पंचायत राज ग्राम स्वराज संशोधन अध्यादेश जारी किया है। राज्यपाल मंगूभाई पटेल की अनुमति से विधि विभाग ने ग्राम पंचायत राज एवं ग्राम संशोधन के लिए अध्यादेश की अधिसूचना जारी की है। यानी साल 2019 में लागू हुआ परिसीमन फिर से निरस्त हो जाएगा। अब नए अध्यादेश के तहत परिसीमन के आधार पर पंचायतों का गठन किया जाएगा। आपको बता दें कि दूसरी ओर पंचायत चुनाव भले ही निरस्त हो गए हों, लेकिन इस चुनाव के जरिए गांव की सरकार पर कब्जा जमाने की उम्मीद में लगे उम्मीदवारों को एक बड़ा झटका लगा है। सिर्फ प्रचार में ही नहीं बल्कि नामांकन दाखिल करने से पहले जमा होने वाले नो ड्यूज़ के नाम पर उम्मीदवारों ने अपना बकाया बिल की अदायगी कर दी है, जिससे सरकार को करोड़ों का फायदा हो गया। दरअसल पंचायत चुनाव में राज्य निर्वाचन आयोग ने नामांकन दाखिल करने से पहले उम्मीदवारों के लिए यह अनिवार्य किया था कि उनके ऊपर किसी भी तरीके का सरकारी राशि का बकाया ना हो, जिसमें पंचायतों के टैक्स, बिजली बिल बकाया राशि शामिल थी। पहले और दूसरे चरण के पंचायत चुनाव के लिए दो लाख सत्रह हजार उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किए थे। स्पष्ट है कि Madhya Pradesh में पंचायत चुनाव नए परिसीमन के आधार पर होंगे। इसे लेकर शिवराज सरकार ने नया अध्यादेश भी जारी किया है। इसके लागू होने के साथ ही कांग्रेस का पुराना अध्यादेश खत्म हो गया। अब 1227 नई पंचायतें वजूद में आ गई थी। अब अध्यादेश में इनका वजूद खत्म हो गया। कांग्रेस सरकार के समय हुए परिसीमन और आरक्षण को लेकर लंबे समय से सियासत गर्म है। इस परिसीमन के आधार पर चुनाव लड़ने की सोच रहे हजारों लोगों का पंच, सरपंच, पंच बनने का सपना टूट गया है।